हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। तो मैं आपको इसमें पढ़ा रहा हूँ बीए तृतीय वर्ष इतिहास का तृतीय प्रश्न पत्र, भारतीय संस्कृति का इतिहास। और इसमें मैं आपको अभी वेरी शॉर्ट क्वेश्चन करा रहा हूँ जो कि अनसॉल्व में पूछे गए हैं, पिछले ईयर्स पेपर में आ चुके हैं, उन सारे प्रश्नों को मैं करा रहा हूँ। और जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो मैं आपको दूसरे चैनल पर कराऊंगा, ऑनलाइन स्टडी बाय विशंभर पे, तो उसको आप जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, जुड़े रहिए। मैंने कई सारे क्वेश्चन करा भी दिए हैं और आगे भी कराऊंगा। तो चलिए अब हम लोग इस तृतीय प्रश्न पत्र को आगे बढ़ाते हैं। तो साठ नंबर प्रश्न तक हम लोगों ने कर लिया था, ओके। ये यहाँ से हम लोग को करना है इकसठ से। चैतन्य महाप्रभु के बारे में आपको लिखना है, ये भी प्रश्न आ चुका है, दो नंबर में आया है। चैतन्य महाप्रभु वैष्णव धर्म के भक्ति योग के परम प्रचारक एवं भक्ति काल के प्रमुख कवियों में से एक हैं। कौन है? वैष्णव धर्म। वैष्णव धर्म ये दक्षिण भारत का एक धर्म था। शैव धर्म, वैष्णव धर्म आपने सुना होगा। शैव मतलब शिव को मानने वाले, वैष्णव मतलब भगवान विष्णु को मानने वाले अनुयायी। तो ये भगवान विष्णु को मानते थे चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु का जन्म चौदह सौ छियासी ईस्वी की फाल्गुन शुक्ल पूर्णिमा को पश्चिम बंगाल के नादिया नामक गांव में हुआ था। कहीं कहीं नवद्वीप भी लिखा होता है, तो नादिया नामक गांव या नवद्वीप, अब शायद इसका नाम नवद्वीप हो गया, पहले नादिया था। तो पश्चिम बंगाल का एक गांव है, वहीं पर फाल्गुन शुक्ल पूर्णिमा को चौदह सौ छियासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम जगन्नाथ मिश्र, माँ का नाम शची देवी था। चैतन्य महाप्रभु के बचपन का नाम निमाई था। इनका दर्शन अचिंत्य भेदाभेद के नाम से जाना जाता है। बस इतना आपको लिखना है। इनका जो दर्शन था अचिंत्य भेदाभेद के नाम से जाना जाता है। इतना ही आपको लिख देना है। ये जो भी तीस पैंतीस शब्द हैं आपको दो नंबर आराम से मिल जाएंगे। ज़रूरी नहीं कि मैंने कहा है कई बार कि ज़रूरी नहीं कि पचास शब्दों में ही लिखा जाए, पैंतीस शब्दों में लिख सकते हैं। अगर आपके पास क्षमता है तो आप साठ शब्दों में लिख सकते हैं। फिर यहाँ एक प्रश्न आया है उलेमा वर्ग, बासठ, सिक्सटी टू नंबर का ये जो क्वेश्चन है, उलेमा क्या है, उलेमा वर्ग कौन है? आपने नाम सुना होगा जब आप मुग़ल काल पढ़ते हैं, दिल्ली सल्तनत पढ़ते हैं, तो उसमें अक्सर उलेमा शब्द का प्रयोग किया जाता है। उलेमा या कहीं कहीं इसको उलमा भी बोला जाता है। तो ये शब्द फारसी के आलिम का बहुवचन है। आलिम का बहुवचन क्या है? उलेमा या फिर उलमा, जिसका अर्थ होता है विद्वान। आलिम का अर्थ क्या होता है? विद्वान। सल्त सल्तनत कालीन राजनीति में उलेमा वर्ग का विशेष स्थान स्थान था। सुल्तान साधारणतया उन्हीं के परामर्श पर कार्य करते थे। जो सुल्तान होता था दिल्ली सल्तनत का, वो किसके परामर्श पर काम करता था? उलेमा वर्ग, ये विद्वान होते थे। मतलब जो भी कानून है इस्लाम का, उसकी व्याख्या कौन करता था? उलेमा वर्ग के लोग करते थे।
जैसे अपने यहाँ होते हैं भाई बड़े-बड़े पंडित पुजारी हिंदू धर्म में होते हैं, ऐसे इस्लाम धर्म में उलेमा वर्ग होता है जो कि सारे शरीयत कानूनों को अच्छे से जानता है, उसकी व्याख्या करता है। तो उसी के अनुसार सुल्तान काम करते थे। प्रारंभ में उलेमा योग्य होते थे और राज की निस्वार्थ भावना से सेवा करते थे, किंतु बाद में भ्रष्ट होने लगे तथा राजनीति दूषित होने लगी। अब ये चापलूस हो गए थे और अमीरों के साथ मिलकर विविध षड्यंत्रों में सम्मिलित होते थे। बलबन ने इनका दमन करने का प्रयास किया। तो प्रारंभ में तो ये सही काम करते थे, योग्य होते थे और सुल्तान को अच्छी सलाह देते थे कि राज्य को कैसे चलाना है, किस चीज़ के लिए, किस अपराध के लिए किस प्रकार को का दंड देना चाहिए, मतलब ये अच्छी सलाह देते थे। लेकिन बाद में धीरे-धीरे ये विलासी हो गए, भ्रष्ट हो गए और फिर ये अमीरों से मिल गए। अमीर यानी अभिजात वर्ग से मिल करके ये षड्यंत्र करने लगे। इनका काम क्या हो गया, किसी राजा को हटाना, नए राजा को लाना, ये सब काम में शामिल हो गए। तो बस इतना ही आपको लिखना है। और जब ये सारी चीज़ें हुई तो बलबन ने सोचा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये उलेमा वर्ग हमको भी राजगद्दी से हटा दें, तो इसलिए बलबन ने इनका दमन करने का पूरा प्रयास किया, इनका प्रभाव खत्म करने का पूरा प्रयास किया उलेमा वर्ग का। तो इतना लिख देना है, आपको दो नंबर मिल जाएंगे। फिर यहाँ तीसरा क्वेश्चन है आज का, लाल किला। तो लाल किले के बारे में आप लोग जानते होंगे। और ये देखिए, ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हो चुका है आई थिंक. तो ये जो तिरसठ नंबर का क्वेश्चन है, इसको मैं यहीं पर कट करता हूँ। ओके, ये आपका क्वेश्चन गलत हो गया है। ये देखिए लिखा है लाल किला, लेकिन ये क्वेश्चन मैंने यही उलेमा वर्ग वाला ही यहाँ पर रिपीट कर दिया है आंसर इसका, तो ये आपका गलत होगा। चलिए हम लोग चौंसठ नंबर क्वेश्चन करते हैं आगे का। ओके, ये गलत है, मैं इसको करा दूंगा किसी वीडियो में। थियोसॉफिकल सोसाइटी, अब देखिए इसके बारे में मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिखा है, हालांकि पेपर में आपको पचास शब्दों में ही लिखना है। पचास से साठ कर दीजिए या पचास से चालीस कर दीजिए, घटा बढ़ा सकते हैं, लेकिन आपको ये नहीं कि पचास का लिखना है तो आप डेढ़ सौ और दो सौ में लिख रहे हैं, तो इससे आपका टाइम भी किल होगा, तो ये ऐसा नहीं करना है। बाकी ये देखिए, थियोसॉफिकल सोसाइटी एक अंतर्राष्ट्रीय आध्यात्मिक संस्था है। इसकी स्थापना 1875 ईस्वी में मैडम एच पी ब्लावटेस्की और कर्नल एच एस अल्कॉट ने अमेरिका में की थी। तो आप कुछ याद रखिए या ना रखिए, लेकिन दो नाम आप याद रखिए, पूरा नाम जरूर नहीं, लेकिन इतना तो आप याद ही रख सकते हैं कि ब्लावटस्की और अल्कॉट ने 1875 में कहाँ की थी?
अमेरिका में। अमेरिका में इसकी स्थापना हुई थी थियोसॉफिकल सोसाइटी की। सन अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में इसका मुख्यालय मुंबई में स्थानांतरित हुआ। तदुपरांत अठारह सौ बयासी में अडियार, अडियार यानी चेन्नई का एक क्षेत्र है, वहाँ पर इसका मुख्यालय स्थापित किया गया। यह एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, इसकी शाखाएँ छप्पन देशों में हैं। थियोसॉफी को ब्रह्म विद्या भी कहते हैं। थियोसॉफी को, जो थियोसॉफी है इसको क्या कहते हैं भाई? थियोसॉफिकल सोसाइटी किससे मिलकर बना? थियोसॉफी से। तो थियोसॉफी को ब्रह्म विद्या भी कहते हैं। थियोसॉफिकल सोसाइटी के तीन उद्देश्य हैं, कौन कौन से? देखिए, पहला है जाति, धर्म, नर और नारी, वर्ण, रंग भेद से रहित मानवता के विश्व बंधुत्व का सजीव केंद्र स्थापित करना। मतलब एक ऐसा सजीव केंद्र स्थापित करना विश्व बंधुत्व का जो जात, धर्म, नर, नारी जैसे भेदभाव, वर्ण, रंग आदि से अलग हो, उसमें किसी प्रकार का भेदभाव ना हो। तुलनात्मक धर्म, दर्शन और विज्ञान के अध्ययन को प्रोत्साहन देना यानी बढ़ावा देना। प्रकृति के अज्ञात नियमों तथा मानव में अंतर्निहित शक्तियों का अनुसंधान करना। ओके, तो ये आपको लिख देना, इतना आपको दो नंबर मिल जाएगा। फिर एक प्रश्न और ले लेते हैं आज का, पैंसठ नंबर का प्रश्न है, वहाबी आंदोलन क्या है? वहाबी आंदोलन और देवबंद आंदोलन ये भी आया है। यह मूलतः मुस्लिम सुधारवादी धार्मिक आंदोलन था। वहाबी आंदोलन क्या था? मूलतः मुस्लिम सुधारवादी धार्मिक आंदोलन था जो उत्तर पश्चिमी, उत्तर पश्चिमी यानी कि जो पाकिस्तान का क्षेत्र है, सिंध, मुल्तान, लाहौर, पंजाब, ये सारे क्षेत्र की बात हो रही है, तथा पूरब, पूरब में आप पूर्वी भारत ले लीजिए, मध्य यानी कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ये जो क्षेत्र हैं, तो यहीं पर ये सक्रिय रहा ज़्यादा। जो वहाबी आंदोलन था ये उत्तर पश्चिमी, पूरब तथा मध्य भारत में सक्रिय रहा। हजरत मोहम्मद साहब के इस्लाम को पुनर्स्थापित करना इसका मुख्य उद्देश्य था। तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या था वहाबी आंदोलन का, कि जो हजरत मोहम्मद साहब ने कही है, जो बात कही है, उसका एग्जैक्ट पालन किया जाए, एकदम उससे हटकर कोई काम न किया जाए। भारत में इस आंदोलन को लोकप्रियता अहमद राय बरेलवी के कारण मिली, जो अरब के अब्दुल वहाब तथा दिल्ली के संत शाह अली उल्लाह से प्रभावित थे। इसका मुख्य उद्देश्य देश को दारुल हर्ब यानी काफिरों के देश से दारुल इस्लाम में बदलना था। वहाबी आंदोलन अपने सांप्रदायिक छवि के कारण कभी भी राष्ट्रीय आंदोलन का स्वरूप धारण नहीं कर सका। पटना इस आंदोलन का केंद्र था। अब चूंकि ये जो आंदोलन था ये केवल एक धर्म को बढ़ावा दे रहा था, इस्लाम धर्म को। मतलब ये चाहता था कि जो देश है वो दारुल इस्लाम बन जाए। दारुल इस्लाम का मतलब इस्लाम का देश।
दारुल हर्ब का मतलब काफिरों का देश, यानी जो गैर इस्लाम के हैं उन्हें कहते हैं काफिर। तो जो काफिरों का देश है, हम लोग को कहते थे काफिर। इस्लाम के जो शासक सुल्तान होते थे ये हम लोग को काफिर कहते थे, हमारे देश को कहते थे काफिरों का देश, दारुल हर्ब कहते थे। तो उनका मकसद होता था कि इसको दारुल इस्लाम बना दिया जाए। तो वहाबी आंदोलन के जो नेता थे वो भी यही चाहते थे कि दारुल हर्ब से दारुल इस्लाम बना दिया जाए। तो इस कारण इस देश, इस देश में यानी भारत देश में वहाबी आंदोलन को बहुत ज़्यादा लोकप्रियता नहीं मिली, क्योंकि यहाँ ज़्यादातर संख्या किसकी थी? हिंदुओं की, और ये हिंदू को समर्थन नहीं दे रहे थे, ये तो इस्लाम को स्थापित करना चाहते थे। तो ये पैंसठ नंबर क्वेश्चन तक आपका हो गया। आगे के प्रश्न हम लोग करेंगे। वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।